गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। Chish Beauty Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मॉर्निंग है और जल्दी से मैं अपना Breakfast रेडी करने के लिए मैंने गैस जला दिया है और उस पर रख दिया है एक भगोना और मैं रख रही हूँ एग बॉयल। जी हाँ, विंटर है ना, सर्दी है ना, तो सुबह सुबह एग बॉयल करके खाना बड़ा ही मज़ा आता है। आप लोग नहीं खाते हैं तो आप लोग भी खाइए, इससे आपकी हेयर की जो प्रॉब्लम है वो दूर होगी इंटरनली, ठीक है, क्योंकि इसमें प्रोटीन होता है ना भरपूर, तो आपको एग ज़रूर खाना चाहिए। जो लोग एग नहीं खा सकते उनका तो नहीं कुछ कह सकते, वो लोग पनीर खाइए, लेकिन जो खा सकते हैं उन्हें ज़रूर खाना चाहिए। इससे सर्दी ज़ुकाम कोल्ड वगैरह भी नहीं होगा आपको, ठीक है। इसके बाद में मैंने एक तरफ तो गैस पर रख दिया था एग बॉईल होने के लिए, सेकंड तरफ मैंने पानी रख दिया था गर्म होने के लिए, जिसे मैं पानी पीने वाली भी हूँ और बॉटल भी भर के रखने वाली हूँ। अभी विंटर में है ना, मैं गुनगुना पानी पी रही हूँ और इतना अच्छा लग रहा है, इतना अच्छा लग रहा है। आप लोग भी ठंडा पानी बिल्कुल मत पीजिए, बिल्कुल अवॉइड करिए। ठंडा पानी बॉडी के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। आप लोग भी हल्का सा गुनगुना पानी करके और फिर मिक्स करके बॉटल में भर के रख लीजिए और पूरा विंटर यही पीजिए। इससे आपका वेट लॉस भी होता है। पता है आपको, गर्म पानी पीने से वेट भी जल्दी जल्दी से रिड्यूस होता है। तो यहाँ पर मैंने आधा ग्लास लिया है गर्म पानी जो मैं पीऊँगी और बाकी मैंने उसमें बॉटल में मिक्स कर लिया। उसके बाद में ये दोनों काम होने के बाद अब मैंने सोचा जल्दी से मैं थोड़ी सी किचन की सफाई कर लेती हूँ। वैसे तो मॉर्निंग का टाइम था, ऑलरेडी सफाई थी, लेकिन मैं जब भी किचन में एंटर होती हूँ ना तो सबसे पहले मैं स्लैब को पूरा पूरा पोछा लगा देती हूँ, एकदम साफ़ कर देती हूँ। ये मेरी शुरू से आदत है, चाहे वो साफ़ भी होता है तो भी मैं एक बार गीला कपड़ा ज़रूर लगा देती हूँ कि रात भर में बाई चांस कोई एक चींटी आ गई हो या कुछ भी आ गया हो तो उससे एकदम साफ़ रहे। तो आप लोग भी अपने प्लेटफॉर्म को एकदम क्लीन साफ़ करके ही काम पर लगा करें, ठीक है। ये बहुत अच्छी आदत है, वरना काफ़ी लोग क्या है ना, उठते ही सीधा स्टार्ट कर लेते हैं बनाना, जो कि बिल्कुल गलत है। अपने गैस को साफ़ करें एक बार, उसके बाद में प्लेटफॉर्म को साफ़ करें। रात को तो हम करके ही सोते हैं, लेकिन मॉर्निंग में भी एक बार कपड़ा लगा लेना चाहिए, जिससे कि एकदम क्लीन और साफ़ हो जाता है। तो ये यहाँ पर मेरे एग बॉयल हो रहे थे, तब तक मैंने कहा ये काम मैं कर लेती हूँ। और उसके बाद में टाइल्स वगैरह पे भी मैंने एक कपड़ा मार लिया। रोज़ रोज़ का काम रहता है ना, एवरीडे अगर हम ये सब कर लेना तो ज़्यादा गंदा नहीं होता। फिर हमें जब डीप क्लीनिंग की नंबर आता है ना, जब डीप क्लीनिंग बहुत आराम से हो जाती है, वरना क्या है ना, कभी हाथ ही नहीं लगाते हैं, दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन तक हाथ नहीं लगाओगे तो फिर डीप क्लीनिंग में बड़ी ही दिक्कत होती है और काफ़ी सारी डस्ट वगैरह जाले ये वो सब साफ़ करने में बहुत टाइम वेस्ट होता है। इसलिए एवरी डे ये एक बार पोछा लगा लिया जाए तो सबसे बेस्ट रहता है, है ना। तो यहाँ पर मैं पूरा जो है टाइल्स वगैरह पर भी पोछा लगा रही थी, क्योंकि मेरी आदत है मैं सीधा खड़ा नहीं रहती। मतलब ऐसा नहीं है कि मैंने गैस पे कोई काम चढ़ा दिया, जैसे कि सब्ज़ी भी बन रही है या मैंने कुछ और चाय लगा चढ़ा दी है और वो उस वो बन रही है तब तक मैं सीधी खड़ी रहूँ, ऐसा पॉसिबल नहीं होता। उसके अलावा फिर मैं क्या करती हूँ, साइड में बर्तन भी लगा वॉश कर लेती हूँ, या फिर ये जो है क्लीनिंग का काम है तो मैं ये कर लेती हूँ। तो इससे क्या होता है कि आपका काम है वो एक टाइम में डबल काम हो जाता है, मतलब दो दो चीज़ें आपकी जो है कंप्लीट हो जाती है। तो ये आप लोग भी आदत में अपने लिया है, अगर नहीं है तो ये काफ़ी सही रहता है। तो यहाँ पर मैं अपने एग बॉयल वगैरह ये हो रहे थे और कम से कम है ना दस मिनट अंडों को जब आप बॉयल रखें ना तो सिर्फ टाइम देखिए और मीडियम फ्लेम पे, ना तो स्मॉल सबसे स्लो करना है ना ही हाई फ्लेम रखना है। एक बार स्टार्टिंग में हाई, एक बार मीडियम फ्लेम रखेंगे, उसके बाद में जब हल्का सा पानी बॉईल होने लगे तो आप हाई फ्लेम कर दें दो मिनट के लिए। उसके बाद वापस मीडियम फ्लेम करके और सिर्फ दस मिनट के लिए आपको आठ से दस मिनट के लिए ही उसको बॉईल करना है और फ्लेम को बंद कर देना। बहुत ज़्यादा अगर आप इसको अंडों को बॉईल करेंगे जैसे पंद्रह बीस मिनट, पच्चीस, आधे आधे घंटे तक, तो उसके अंदर का न्यूट्रिशन सारा ख़त्म हो जाता है। इसलिए हमेशा हाफ जो रॉ रहते हैं ना, हल्के से एकदम येलो येलो, जब हम इसे ओपन करते हैं तब वो वाला सबसे बेस्ट टाइम होता है इसको फ्लेम को ऑफ कर देने का, ठीक है। तो उससे उसका टेस्ट भी इतना अच्छा आता है, टेस्ट भी बना रहता है और आप है जो अच्छे से हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए एग मैं आपको दिखा रही हूँ कि बॉईल हो गए हैं, ऑलमोस्ट हो गए हैं। और फिर मैंने अब मैं अपने साइड में चाय भी चढ़ाऊँगी, क्योंकि चाय मैं पहले चढ़ा देती तो अंडे होते तब तक चाय पहले ही बन जाती ना, इसलिए वो हो चुके हैं। थोड़ा सा उसमें शायद ये समझ लो दो मिनट का और टाइम है। तो मैंने यहाँ पर अपने लिए चाय बना ली है, दूध, चाय की पत्ती, ये दो चीज़ें डाली है। और अभी तो सर्दी है, विंटर है, तो गर्मा गर्म अदरक वाली चाय पीने का मज़ा ही अलग होता है। तो यहाँ पर अदरक है वो लास्ट में डालते हैं, स्टार्टिंग में नहीं डालते, क्योंकि अदरक में हल्का सा खट्टापन होता है ना, तो फिर वो चाय फट सकती है। तो आप अदरक स्टार्टिंग में नहीं डाल के, और जब आपको दो मिनट रहे ना कि फ्लेम बंद करना है, अब बस दो मिनट है, है ना, तब आपको अदरक उसमें क्रश करके डालना है। और ऐसे कूट के नहीं डालना है, क्रश करके डालने से उसका टेस्ट बहुत जल्दी से चाय में मिल जाता है। अब यहाँ पर एग मैंने निकाल लिया और मैं इसको जो है पील ऑफ कर रही हूँ। और ये तीन एग आप देख रहे हैं, बट मैं इसमें से सिर्फ दो ही खाने वाली हूँ, एक मैं नहीं खाऊंगी, ठीक है। तो मैं इस मॉर्निंग में अभी दो एग ले लेती हूँ। कई बार होता है जैसे स्किप भी हो जाता है, लेकिन ऑलमोस्ट अभी विंटर है ना, तो मैं यही ले रही हूँ, क्योंकि बीच में मुझे कोल्ड हो गया था, ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो गया था। तो इसको कंटिन्यू अगर आप लेते हैं ना तो आपका ज़ुकाम, कोल्ड, गला ये सब ठीक हो जाता है। और अदरक वाली आप चाय पी लें साथ में, है ना, इतना आपको मार्क टैबलेट्स वगैरह पे जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अगर आप घरेलू चीज़ें थोड़ी सी कर लेना तो उससे आपका जो है ये कोल्ड वगैरह विंटर में नहीं होगा। और एक ब्लैक टी जो होती है वो बहुत रामबाण उपाय है कोल्ड के लिए, चाहे गले में दर्द है, चाहे गला ख़राब है, खांसी हो गई है, ज़ुकाम हो गया है, बच्चों को, बड़ों को, सबको, तो आप ब्लैक टी बनाइए, ब्लैक टी पीजिए। आप एवरीडे एक ब्लैक टी रात में सोते समय पी कर और बस सो जाना है, फिर उड़ उठना नहीं है, है ना। रज़ाई पूरी मुंह तक ओढ़ो और फिर सो जाओ। इतना आप मॉर्निंग में देखोगे ना, एक ही बार में आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अब आपको मैं ब्लैक टी बनाना सिखाऊंगी, लेकिन किसी नेक्स्ट व्लॉग में, ठीक है। आ, तो यहाँ पर देखिए गर्मा गर्म देखिए कितनी स्टीम निकल रही है।
और ये एग मैंने कट कर लिए अपने लिए। ये दो एग हैं जो मैंने कट कर लिए। अब मैं इसको जल्दी से गर्मा गर्मा गर्म चाय के साथ में खाने वाली हूँ। और ये जब आप दो एग खा लेते हो ना तो ये समझ लो आपकी चार घंटे गई, चार से पाँच घंटे आपको भूख नहीं लगती है, क्योंकि प्रोटीन होता है ना, तो जो भी वेट लॉस कर रहे हैं उनको Brackfast में प्रोटीन ज़रूर लेना चाहिए। प्रोटीन लेने से आपको पाँच छः घंटे भूख नहीं लगती है और उससे आपका वेट है वो मेंटेन रहता है। ओके, सो यहाँ पर मैं अभी एवरीडे यही लेती हूँ। उसके बाद मैं सीधा मैं लंच ही करती हूँ। इसके बीच में मुझे कोई दूसरी चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं होती है। और एक बजे फिर मैं लंच कर लेती हूँ, मतलब दस बजे के आसपास लेती हूँ मैं, दस ग्यारह बजे। ऐसा नहीं है कि सुबह सात बजे उठे तो सात बजे ही ले लिया है ना। आपको भी पता है कि मैं अपना जो है एक दो चीज़ें हैं जिसे कभी स्किप नहीं कर रही, ठीक है। एक्सरसाइज नहीं कर पा रही because कि अभी जो है बहुत सारा काम का लोड है, तो बहुत चीज़ें हो पा रही है ना, तो मैं एक्सरसाइज पे अभी इतना फोकस नहीं कर रही, लेकिन थोड़ा वॉक कर लिया करती हूँ। और इसके साथ में जो डाइट है वो मैंने नहीं बढ़ाई है, डाइट को मैं वही रखती हूँ, तो इसकी वजह से मेरा वेट है बिल्कुल नहीं बढ़ा और वही चीज़ मेंटेन है। तो यहाँ पर मैंने एग वगैरह को जो है ये ले लिया। और साथों साथ मेरी आदत है कि मैं पहले खाऊंगी नहीं, उससे पहले उस बर्तन को वॉश करके रख दूंगी। ये मेरे अंदर बहुत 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 अच्छी आदत है कि जब वो चीज़ मैं बना लेती हूँ फिर उसको मैं साइड में रख देती हूँ और उसके बाद उसके बाद मैं उसी बर्तन को पहले वॉश कर लेती हूँ, ताकि मुझे वो रहे कि हाँ मैंने ये चीज़ क्लीन कर दी है। उसके बाद मैं फिर मैं अब बैठ के आराम से इत्मीनान के साथ मैं इसको इंजॉय करूँगी। और एग जब भी आप बॉईल करें ना तो उसको गर्मा गर्म ही खाएं, ठंडा होने पर नहीं खाएं। गर्मा गर्म आप खाएंगे तो फिर आपको जो है उसका वो है ना वो गुडनेस अच्छे से मिल पाएगी, ठीक है। सो मैं यही काम कर रही थी। और अभी व्लॉग्स गाइड्स बहुत दिन हो गए थे नहीं आ पा रहे थे, लेकिन अब इंशाल्लाह मैं आपको एवरीडे व्लॉग देने वाली हूँ। और हमेशा आती हूँ फिर आपको यही <laughs> तसल्ली देकर और चली जाती हूँ, फिर मैं सप्ते भर गायब हो जाती हूँ। सो अब ऐसा नहीं करूँगी, आपके लिए एवरीडे व्लॉग्स लेकर आऊँगी। तो आप लोग भी प्लीज़ इंजॉय करिए। और इन व्लॉग्स से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिलता है, आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगता है, मेरी बातें अच्छी लगती है, मेरा समझाने का तरीका अच्छा लगता है, तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक ज़रूर करके फिर जाइए। एंड अच्छा लगता है तो सब्सक्रिप्शन भी दे दीजिए, यानी कि एक सब्सक्राइब कर दीजिए आप, ठीक है। सो साथ में जो जो बर्तन भर रहे थे वो मैं वॉश करती जा रही थी और क्लीन करती जा रही थी, बस यही हो रहा था। और इसके बाद में हम लोगों का आज मूड बना था एग्जीबिशन जाने का, तो हम लोगों ने जल्दी जल्दी मैंने अपना Brackfast किया। फिर मैं, फ्रूटी और माहिर हम तीनों ही ब्रेक चले गए थे एग्जीबिशन में, क्योंकि उनको बच्चों को बहुत ज़्यादा रोज़ मुझे एवरीडे बोल रहे थे एग्जीबिशन चलना है चलना है। तो उसके बाद फिर हम लोग चले गए, तो I think साढ़े बारह एक बज गई थी, हम लोग घर से निकल गए थे एक बजे के आसपास। फिर जाते ही हमें सबसे पहले भूख लगी थी क्योंकि सिर्फ Breakfast ही किया हुआ था। तो हमने हेल्दी चीज़ें ली, जैसे कि एक भुट्टा लिया। वहाँ पर एग्जीबिशन में भुट्टा खाने का तो मज़ा ही अलग होता है। आप देखो कितने लोग बैठे हैं सीधा, मतलब ये स्टॉल्स जो बहुत अच्छी अच्छी स्टॉल लगी हुई थी, काफ़ी सारे फूड थे जिसमें जंक फूड भी थे, बट वो मैंने अवॉइड किया और जो हेल्दी चीज़ मुझे खानी थी वही मैंने डोसा लिया है और छोले भटूरे वो लिए, दो लिए ये चीज़ें। तो हम लोगों ने इसको खाया, एंजॉय किया, भुट्टे खाए, एंजॉय किया। उसके बाद में पूरा टाइम हम लोग घूम रहे थे, तो ज़्यादा मैं शूट नहीं कर पाई, इतनी ज़्यादा भीड़ थी, इतनी भीड़ थी ना कि फिर डर रहता है कि यार कोई हाथ से अपना कैमरा ना छीन ले या फिर इधर उधर मिस ना हो जाए, तो इसलिए फिर मैंने ज़्यादा नहीं लिया, बस हाँ थोड़ा सा आप लोग देख पा रहे हैं। तो इधर झूले लगे हुए थे, तो यहाँ पर हम लोग लास्ट में जब निकल रहे थे ना तब मैंने थोड़ा सा शूट किया कि आपको दिखा देती हूँ एक बार। तो यहाँ पर झूले वगैरह ये सब लगे हुए थे और काफ़ी अच्छी एग्जीबिशन थी। हमने काफ़ी सारा Shopping भी की थी, विंटर वेयर का बहुत सारा कलेक्शन मैंने लिया था, तो मैं अपने चैनल पर देखूँ इंशाल्लाह ज़रूर डालूँगी और आप लोग देखिएगा। तो यहाँ पर फिर माहिर ने कब कहा कि चलो मुझे ये आ, अच्छा सा ये ये वाला होता है ना निशाना लगाना और तो शूट करना है, तो मैंने कहा चलो ये वाला इसको करवा देते हैं। तो इसके अंदर इसके अंदर ये ब, जो बलून्स हैं ये लगे हुए हैं सामने और इसको आपको निशाना लगाकर और बलून के ऊपर शूट करना था, तो वो इसने किया और मैं थोड़ा सा इसका क्लिप ले रही थी, बस यही हुआ। और उसके बाद हम लोग बस हैंड टू हैंड वहाँ से फिर निकल गए थे, क्योंकि हम लोग I think एक बजे गए थे और हम साढ़े चार पाँच बजे हम लोग वहाँ से निकल गए थे। इतना हम लोगों ने घूमा था, एंजॉय किया था। तो बस मैं आपके लिए नेक्स्ट व्लॉग अच्छा सा लेकर आती हूँ, तो आप लोग बने रहिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को, लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। कैसा लगा ये व्लॉग, अच्छा लगा या नहीं लगा ज़रूर कमेंट करके बताइए, और क्या देखना चाहते हैं वही भी बताइएगा। ओके।